तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कशन करेंगे कि Upstox में आप ऑथराइज पार्टनर यानी कि सब ब्रोकरशिप कैसे ले सकते हैं, ठीक है। तो कंप्लीट इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स की नीड है, कितना पेमेंट आपका लगने वाला है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता देता हूँ, देखो सब ब्रोकरशिप और रेफरल एजेंट में फ़र्क होता है। रेफरल एजेंट में कैसा होता है, आप एनएसई में रजिस्टर नहीं होते हो, ठीक है। यहाँ आप एनएसई में रजिस्ट्रेशन हो जाता है आपका और आप SEBI में भी रजिस्टर्ड हो जाते हो। तो जो सब अभी क्या हुआ, सितंबर का जो पे आउट है, ठीक है, आपके रेफरल पार्टनर का, वो आपका होल्ड कर दिया है Upstox ने, ठीक है। तो होल्ड कर दिया है तो वो आपको कब पे आउट देंगे, जब आप sub broker बन जाओगे। तो उसके लिए आपको जो है वो सब ब्रोकरशिप लेनी पड़ती है। अभी आपको मैं बता देता हूँ कि कैसे आपको लेनी है, ठीक है, क्या क्या इसके क्राइटेरिया रहने वाले हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको एनएसई में रजिस्ट्रेशन मिलता है सब ब्रोकरशिप में, ठीक है, और ये सब उसके बारे में बताया कि authorise partner you have you have can income for yourself by account opening incentive, यानी कि आपको अकाउंट ओपनिंग का इंसेंटिव भी मिलेगा। You can earn thirty to fifty percent brokerage of generate, यानी कि अभी देखो करंट में जो है वो फोर्टी परसेंट ब्रोकरेज देता है Upstox, तो वो फोर्टी परसेंट अभी भी वही सेम ही है, ठीक है। अभी कोई चेंजेस Upstox ने नहीं किए हैं, वो करेंगे वो बाद में है अभी, लेकिन सेम है, फोर्टी परसेंट आपको दे रहे हैं अभी, ठीक है। तो अभी हम लोग बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं कि आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की नीड है, कैसे कैसे आप कर सकते हो। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, देखो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से आप वेबसाइट पे विजिट करना है। वेबसाइट पे विजिट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा कि बिकम अ पार्टनर, तो बिकम अ पार्टनर पर क्लिक करके साइन अप करना है। साइन अप में आपका name, mail ID, phone number डाल के, सिटी डाल के वेरीफाई कर देना है, ठीक है। वेरीफाई करने के बाद आपको पेन नंबर डालना है अपना। पेन नंबर कौन सा डालना है, जो आपने अकाउंट ओपन करा था वो वाला, और AP में जो, सॉरी आपके रेफरल पार्टनर में जो आपने लगाया था ना वो वाला पैन कार्ड आपको डालना है, ठीक है। अदर डालोगे तो आपका अदर रजिस्ट्रेशन होगा, अगर से, सेम डालोगे तो सेम उसी आईडी पे आपका हो जाएगा। उसके बाद आप अपनी जो मेल आईडी है वो भी चेंजेस कर सकते हो, इसमें ऐसा मॉडिफाई का ऑप्शन भी होता है, ठीक है। तो उसके बाद आप साइन अप कर लोगे, उसके बाद आपको पेमेंट कंप्लीट का बोलेगा कि आप पेमेंट डालिए। पेमेंट आपको देखो एफ एन ओ के लिए अलग से देना है, इक्विटी के लिए अलग से देना है, कमोडिटी के अलग से देना है। तो जो पेमेंट है वो पाँच हज़ार प्लस जी एस टी है, यानी कि टोटल मैं आपको बताऊं तो five nine double zero payment आपको पर सेगमेंट के देने हैं, ठीक है। आप चाहो तो तीनों सेगमेंट करवा सकते हो एक्टिव, ठीक है। उसके लिए आपको पाँच हज़ार नौ सौ मल्टीप्लाई तीन ये पेमेंट आपको करना है। आप चाहते हो कि नहीं मेरे को तो खाली एफ एन ओ एक्टिवेट करवाना है, एफ एन ओ का ब्रोकरेज चाहिए, तो आप only five nine double zero payment करके भी कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आपको पेमेंट करनी, पेमेंट आप U P I, credit card, debit card, net banking या और किसी भी प्लेटफॉर्म के थ्रू कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपकी आती है मेल आईडी वेरिफिकेशन का। तो आपको क्या करना है, मेल वेरीफाई करना है। मेल वेरिफिकेशन के बाद आप अपनी मेल आईडी एडिट मॉडिफाई भी कर सकते हो बाद में, ठीक है। उसके बाद आता है आपका डॉक्यूमेंटेशन का। डॉक्यूमेंट में आपको डिजी लॉकर करना है, ठीक है। डिजी लॉकर मैनुअली अपलोड करना है, और क्योंकि मैनुअली करोगे तो आपको ईजी रहता है, तो आप मैनुअली ही करें, करोगे वहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आपको आता है आईपीवी का। आईपीवी में क्या होता है, आपको वीडियो डालना है, ठीक है। वीडियो कैसा, पहले देखो उसमें दो ऑप्शन होते हैं, एक तो आपको रिकॉर्ड वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन आता है, एक होता है अपलोड का। अपलोड यानी कि आपने कैमरे से पहले बनाया हुआ है वो वीडियो आपको अपलोड करना है। उस अब वीडियो में आपको क्या क्या मेंशन करना है मैं आपको बताता हूँ। देखो आपको पहले फर्स्ट में आपको आधार कार्ड का फ्रंट दिखाना है, उसके बाद बैक दिखाना है, क्लियर आपको फ़ोटो दिखाने हैं दोनों के, ठीक है, साथ में खड़े होकर। उसके बाद पैन कार्ड दिखाना है सेम में, और जब तीनों चीज़ें दिखा दें उसके बाद आपको उसमें बोलना है कि मैंने Upstox Authorise Partner के लिए अक्टूबर टू टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में अप्लाई किया है, यानी कि अभी जो चल रहा है मंथ उसका ही आपको बोलना है। अगर आप सितंबर कर रहे हो सितंबर में, अक्टूबर में कर रहे हो तो अक्टूबर में या नवंबर में, जो मंथ चल रहा है उसका आपको बोलना है, ठीक है, सेम में। और वीडियो में कहीं भी पॉज नहीं होना चाहिए, पूरा वीडियो रेगुलर होना चाहिए, ठीक है। पॉज वीडियो पे ये रिजेक्शन दे देते हैं। उसके बाद आपका जो भी है सबमिट कर देते हो, साइन साइन मांगता है, साइन आपके पैन कार्ड वाले होने चाहिए सेम, और आपका फ़ोटो जो है पासपोर्ट साइज़ होना चाहिए, ठीक है। फ़ोटो आप जो डालोगे वो पासपोर्ट साइज़ ही फ़ोटो लगना है। उसके बाद ये आपका चला जाता है सिक्योरिटी लेवल वन में, जैसे आप डालते हो सब कुछ अगर ओके रहता है, रिजेक्शन आता है, रिजेक्शन आप देख के क्लियर भी कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि रिजेक्शन इसमें बहुत आता है, क्योंकि आप एनएसई में रजिस्टर्ड हो रहे हो तो वो बहुत सभी चीज़ें देखते हैं, ठीक है, तभी आपको वो अप्रूवल देते हैं। तो दो तीन बार रिजेक्शन आएगा, मेरा अभी तक चार से पाँच बार आ चुका है, तो उस बेस पे आप ले सकते हो, ठीक है। और रिजेक्शन आप क्लियर करते रहोगे, ईजिली हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आनी नहीं। अगर आप अच्छे से वीडियो वगैरह फोटो अपलोड सारी चीज़ें करोगे ना तो एक बारी में हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आ, आता है कि आपका सिक्योरिटी लेवल वन हो गया, उसके बाद आपको ई साइन के लिए आना है, ठीक है। आपको ई साइन करना है, अपना आधार कार्ड लगा के, ओ टी पी लगा के हो जाएगा, ठीक है। और साइनिंग करने से पहले आप अपना जो है वो एग्रीमेंट भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे एग्रीमेंट आता है, वो एग्रीमेंट आप देख सकते हो उसके पहले कि क्या क्या उसमें क्रेडिट एलिजिबिलिटी रहने वाली है, ठीक है। उसके बाद आता है सिक्योरिटी लेवल टू का। सब कुछ कंप्लीट होने के बाद आपके जो है वो सेकंड वेरिफिकेशन होगा आपका, ठीक है, और ई साइन एग्रीमेंट होगा। और इस, यहाँ पे आपको क्या है कि, और देखो ये सेकंड है ना, ये वाला पता है कब आपका रिजेक्ट होगा, जब आपका अगर आधार कार्ड में आपने देखो ये लिखा second verification process to check agreement at this stage your application can be rejected if Aadhaar e sign doesn't match with Aadhaar mention your application, यानी कि अगर आपने आधार कार्ड का गलत ओटीपी लगाया या फिर दूसरे आधार कार्ड का ओटीपी गलती से लगा दिया तो ही रिजेक्शन आएगा। इसका हंड्रेड परसेंट ये है, ये मतलब ये है कि इसका नाइन्टी नाइन परसेंट आपका डन होगा ही होगा, ठीक है। हंड्रेड परसेंट भी कह सकते हो अगर आपने सही लगाया तो, ठीक है। उसके बाद ये सब कुछ अप्रूव हो जाएगा, your application process will be completed, ठीक है, ये सब कुछ डन हो जाएगा और आपको उसके बाद डैशबोर्ड के आईडी और पासवर्ड मिल जाएंगे। तो ये सब प्रोसेस आपके Upstox में रहने वाली है, ठीक है। तो ये सब आप कंप्लीट करोगे, उसके बाद आपको एग्रीमेंट आ जाएगा आपके मेल पे ही और आपको लॉगिन आईडी और पासवर्ड आ जाएंगे। तो ऐसे आप आज जाके Upstox में ऑथराइज पार्टनर यानी कि AP बन सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो समझ में आया, समझ में आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.